प्लीज आज एक प्रॉमिस करो कि टेंशन कोई भी हो सल्यूशन है कहीं ना कहीं उसका सल्यूशन है और वो सल्यूशन आत्माहत्य बिल्कुल नहीं है कभी नहीं है किसी हालत में नहीं है देखो मैं कितना भी ग्यान देदू सोचना आपको खोदी है कि आपकी जान आपकी सबसे कीमती चीज है चाहे कोई भी बड़े से बड़ा स्ट्रेस हो लाइफ में एक बार इमेजन करो अपने माबाप की हालत अगर उन्हें पता चले कि तुमने अपनी जान ले लिये खुद कुशी कर लिये शायद आप सोच भी नहीं सकते कि उनको कैसा फील होता होगा एकदम डारिक बोलू दिल से बोलू मेरा पहला नाशनल लवाट जो मुझे आज हमारे आदरनी राश्टर पती जी के हातों से मिलेगा मैं बता नहीं सकता कि कितनी खुशी हो रही है आपको बता जिस दिन इस नाशनल लवाट की अनाउंसमेंट हुई थी न उस दिन मैं अपनी मां से बात करते हुए अपने बच्पन का एक दिन याद कर रहा था जिस दिन एक्जाम का रिजल्ट आया था और मेरे मांक्स बिलकुल अच्छे नहीं थे आप लोगों से जूटने काऊंगा मैं उस कक्षा में फेल हो गया था रिपोर्ट कार्ड लाते हुए मैं ये सोच रहा था कि आज घर में बड़ी कुटाई होने वाली जा उस दिन मेरे पिदा जी ने मुझे सामने बिठाया और बड़ी शानती से कहा देखो बिटा तुम करना क्या चाहते हो ये बताओ मुझे बताओ करना क्या चाहते हो मैंने का पापा मैं स्पोर्ट्स में मन लगता है मेरा मैं खेल कूद करना चाहता हूं खिलाडी बनना चाहता हूं उन्होंने का ठीक है फिर उसमें ध्यान दो हम सपोर्ट करेंगे साथ में थोड़ी पढ़ाई भी करो आप इश्वास निकरोगे खेलते खेलते मैं माशलार्ट करने लग गया मैं मौडलिंग में आ गया एक्टिंग शुरू कर दी उन्होंने हर चीज में मुझे सपोर्ट किया अगर उस दिन मेरे पेरेंट्स ने ये ना समझाया होता कि मेरी स्ट्रेंथ किस चीज में है तो आज मैं सोच भी नहीं सकता कि ये नैशनल अवार्ट कभी मेरे हाथ पे होता ये अपने लाइफ की कहानी मैं आपको एक वज़े से सुना रहा हूँ कुछ दिन पहले अखबार में मैंने पढ़ा था कि एक आयाइटी के स्टूडेंट्स ने फासी लगा के आत्मा अत्या कर ली स्ट्रेस में था पढ़ाई के लिए उससे कुछ दिन पहले मुंबई में एक मैनेजमेंट स्टूडेंट ने एक फाइफ स्टा होटल के रूम से चलांग लगा कर अपनी जान दे ली एक्जाम में फेल हो गया था मैं कहीं ये भी पढ़ रहा था कि करीब आठ लाक लोग हर साल वर्ल्ड में अपनी जान खुद ले लेते हैं और उसमें तकरीबन डेड़ लाक लोग सिर्फ हिंदुस्तान से होते हैं और यंग लोगों में आत्माहत्या के सबसे बड़े कारण जो होती है वो होती है पढ़ाई या फिर रिलेशन्शिप का स्ट्रेस क्यों तुम्हारी जान एक एक्जाम के माक्षीर से सस्ती हो गई है नहीं ऐसा क्या पढ़ाई कर रहे हो इससे तो देश के लिए सरहत पे जा कि तुमने अपनी जान ले लिए खुद कुशी कर लिए शायद आप सोच भी नहीं सकते कि उनको कैसा फील होता होगा मान लिया कि आपका स्ट्रेस बहुत बड़ा है पर इतने हलके में मत लो अपनी लाइफ को यार आपको पैदा करने वालों को जिन्दगी का सबसे बड़ दुख दे के मत जाओ और पेरेंट से भी यही कहूंगा यही पूछना चाहूंगा कि कहां गया वो जमाना जब आप लोग अपने बच्चों के साथ डिनर टेबल पे बैटके बाते किया करते थे पूछा करते थी कि कैसा चल रहा है आपके दोस कैसे है पढ़ाई कैसी चल र रहा है ऐसा क्यूं ऐसा क्यूं होता है कि जब बच्चे को हाथ पाउं पे चोट लगती है तो आप फट से डॉक्टर को गुला लेते हो लेकिन अगर उसे दिमाग में स्ट्रेस हो तो हम बस एक लेक्चर जान देते हैं कहते हैं बिटा नो थिंक पॉजिटिव बिटा थिंक पॉजिटिव मेंटल हेल्थ के लिए भी डॉक्टर या कांसलर से हेल्फ लेना उतना ही ज़रूरी है जितना और किसी तकलीफ के लिए इसमें कोई शरम की बात नहीं है देखो मैं कितना भी ग्यान देदू सोचना आपको खुदी है कि आपकी जान आपकी सबसे कीमती चीज है कि कोई स्ट्रेस आए ना तो उसको बोल देना बहुत अच्छा है अपने अंदर घुलना उसको अंदर रखना दबा के रखना बिलकुल नहीं किसी दोस्त को बोल दो या अपने माबाप से शेयर करो मेरे एक फ्रेंड ने उस दिन वाट्साप पे एक बहुत काम की बात फॉवर्ड की थी एक हॉस्पिटल की ओपन हार्ट सर्जरी यूनिट के बार एक शेयर लिखा हुआ था मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ महां लिखा हुआ था कि अगर दिल खोल लेते अपने यारों के साथ तो आज खोलना न पड़ता औजारों के साथ भईया मुझे एक प्रॉमिस करो कि आज प्लीज आज एक प्रॉमिस करो कि टेंशन कोई भी हो सल्यूशन है कही ना कही उसका सल्यूशन है और वो सल्यूशन आत्महत्य बिलकुल नहीं है कभी नहीं है किसी हालत में नहीं है अपना ध्यान रखो मिलते हैं तिल देन नेक्स टाइम गुद्बाई जैहें